आज का जो केक है, इतनी जल्दीबाजी में मैंने बनाया है कि मैं सच में बता नहीं सकती मैं क्या कर रही थी, कैसे कर रही थी, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगी कि कस्टमर ने मुझे अर्जेंट बेस पे Order दिया था। एक्चुअली मुझे ही कहीं जाना था किसी काम से और वो भी 5-6 घंटे के लिए जाना था, तो इसलिए मैं जल्दीबाजी में ये केक बना रही थी। और ये वन के जी का ब्लैक फॉरेस्ट केक था, एक बच्ची का बर्थडे था और उन्होंने मुझे लगभग 1 या डेढ़ बजे इसका Order दिया और मुझे तुरंत निकलना था ढाई तीन बजे घर से और मैं रात को 9 बजे आने वाली थी और उन्हें ये केक चाहिए था शाम को 8 बजे। तो उनकी गलती नहीं है, मुझे ही बहुत जल्दीबाजी थी, मुझे ही कहीं जाना था। तो मैंने इतनी जल्दीबाजी में बनाया कि मैं बता नहीं सकती और कैसे इसे <laughs> कंप्लीट किया। और उन्हें शुरू में फ़ोटो केक चाहिए था, लेकिन बाद में मुझे फ़ोटो प्रिंट मिली नहीं, वो और ज़्यादा ईज़ी हो जाता मेरे लिए। लेकिन जब मैं शॉप में गई फ़ोटो निकलवाने के लिए तो उनका प्रिंटर थोड़ा-सा ख़राब था, तो इस वजह से मैंने उन्हें बताया कि प्रिंटर अच्छा नहीं है, फ़ोटो वैसी नहीं आएगी, क्योंकि उनको बहुत ही अच्छी पिक चाहिए थी। उन्होंने शुरू में ही क्लियर कर दिया था और उन्होंने कहा था कि अगर अच्छी नहीं होगी तो आप मत बनाइएगा, कुछ और डिज़ाइन डालिएगा। तो फिर जब मैंने उन्हें बताया कि प्रिंटर अच्छा नहीं है, फ़ोटो अच्छी नहीं आ रही है, तो फिर बाद में उन, उनको मैंने कुछ और डिज़ाइन सजेस्ट किया और उसके बाद मैंने ये डेकोरेशन की है। और इस बार तो मुझे ऐसा लग रहा था कि पता नहीं मैं भूल ना जाऊँ कहीं सोक करना। कई बार ऐसा लग रहा था कि मैं चॉकलेट सॉस डालना भूल जा रही थी, कई बार लग रहा था चॉकलेट ग्रेट करके डालना भूल जा रही थी, लेकिन मैंने याद कर कर के इसे बनाया है। और ये हाइटेड केक नहीं है, इसकी मैंने सिर्फ और सिर्फ 3 लेयर की है। और उसके बाद मैं जैसे बनाती हूँ, शुरू से बनाती आ रही हूँ, वैसा ही इसे भी बनाऊँगी। और मेरी पूरी कोशिश रहेगी, मैं इतनी जल्दीबाजी में इस केक को बना रही थी, लास्ट लास्ट में मैंने ड्रेसअप भी हो गई थी और उसके बाद इस केक को कंप्लीट किया, फ्रिज में रखा और लास्ट में मैंने नाम की स्पेलिंग भी गलत लिख दी थी। फिर बाद में मैंने अपने हस्बैंड को कॉल करके बोला कि आप उसकी स्पेलिंग ठीक कर दीजिएगा और जब केक लेने आएंगे तो आप उन्हें दे दीजिएगा। और जब भी मुझे ऑर्डर्स आते हैं, वैसे तो रोज़ नहीं आते हैं और इतने ज़्यादा भी नहीं आते हैं, लेकिन जब भी आते हैं मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं Order कैंसिल ना करूँ अपने रीज़न की वजह से। तो इसलिए मैंने इस केक को बनाया, लेकिन बाद में मुझे ऐसा लगा कि इतने अर्जेंट में मुझे नहीं बनाना चाहिए था क्योंकि मुझे कहीं निकलना था। लेकिन मैंने फिर भी इसे बनाया और जैसा कि मैं हर बार बनाती आई हूँ वैसा ही मैंने पूरी बनाने की कोशिश की है और कुछ कमी होगी तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। लेकिन मैं इस बार अपने डेकोरेशन से सेटिस्फाई नहीं थी क्योंकि इससे भी बेटर मैं कर सकती थी इस केक को डेकोरेट, लेकिन मैंने जैसा किया था मुझे थोड़ा-सा मैं दुखी थी, पता नहीं कस्टमर को पसंद आएगा नहीं आएगा, लेकिन उन्हें काफ़ी पसंद आया और उस चीज़ को थोड़ा-सा मैंने कवर किस तरीके से किया है वो भी मैं आप आगे आपको दिखाऊंगी।
तो मैंने अपने केक को थोड़ा-सा और अट्रैक्टिव दिखाने के लिए इसमें गोल्डन बटरफ्लाइज़ और थोड़े से एडिबल बटरफ्लाइज़ भी लगाए थे, जिससे केक का लुक थोड़ा-सा और अच्छा आए और मेरे क्लाइंट को अच्छा लगे। और मैंने टॉप पर भी बर्थडे वाला थोड़ा काफ़ी अच्छा लगाया था ताकि देखने में और थोड़ा अट्रैक्टिव हो जाए। और गर्मियाँ आ गई हैं तो इस बात का ख़ास ध्यान रखें कि अगर आपकी क्रीम मेल्ट होती है तो आप बहुत देर तक अपनी क्रीम को फ्रिज से बाहर ना रखें। जितनी ज़रूरत हो उतना ही आप क्रीम निकालें फ्रिज से बाहर और उतने से ही काम करें, जिससे हमारी क्रीम जो है मेल्ट नहीं होगी। और अगर आप एसी में काम करते हैं तो तो बहुत अच्छी बात है, आपको इस तरीके से करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मेरे घर में एसी नहीं है, मैं बिना एसी के ही काम करती हूँ, तो इसलिए मैं थोड़ा-सा प्रिकॉशन मुझे लेना पड़ता है और इस तरीके से आप भी काम कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों की क्वेरी होती है कि क्या हम बिना एसी के भी काम कर सकते हैं या हमें एसी लगवानी ज़रूरी है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। बस थोड़ा-सा हमें सावधानी बरतना होगा कि हम किस तरीके से अपने क्रीम के साथ काम करें और चॉकलेट के साथ काम करें। तो इस तरीके से आप भी बिना एसी के भी काम कर सकते हैं और आप केक का बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं अपने घर से। और ये काफ़ी अच्छा बिज़नेस है और मुझे तो सच में बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये मेरी हॉबी है, मेरे लिए ये कमाई का ज़रिया नहीं है और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है केक को डेकोरेट करना, इसलिए मैंने ये काम शुरू किया है। अगर आपको भी अच्छा लगता है तो आप ज़रूर इस तरीके से काम करें। ये देखिए साइड में आपको दिख रहा होगा कि मैंने ड्रेस पहन ली है, मैंने जीन्स पैंट पहन लिया है और मैं पूरी तरह से तैयार हूँ बाहर जाने के लिए। और बस मैं फटाफट से इस केक को डेकोरेट कर रही हूँ ताकि मैं तुरंत बाहर निकल सकूँ। और मेरी बेटी कब से इंतज़ार कर रही थी, लग, मैंने उससे थोड़ी हेल्प भी ली ताकि मैं अपना काम जो है जल्दी से फिनिश कर सकूँ। और जल्दीबाजी में मैंने अपनी बेटी से यहाँ पर नाम लिखवाया था और उसकी भी स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी और उसे मैंने कैसे सुधारा है वो भी मैं आगे आपको दिखाऊंगी। और इस केक का मैंने 700 चार्ज किया है। जी हाँ, मैंने इस केक का 700 चार्ज किया है। अगर आप इसमें देखेंगे कि मैंने कितना मटेरियल डाला है तो शायद आपको भी पता, शायद आपको भी लगेगा कि मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है क्योंकि मैंने इसमें भर भर के चॉकलेट डाले हैं। अगर आप मार्केट में कभी भी चॉकलेट केक ख़रीदेंगे तो ऐसा फ्लेवर तो मुझे नहीं लगता कि आपको मिलेगा। मैंने बहुत सारे मार्केट के केक खाए हैं, किसी के बर्थडेज़ में जाती हूँ तो, तो मैंने ये चीज़ देखा है कि ऐसा फ्लेवर तो मुझे कहीं नहीं मिला है, क्योंकि मुझे लगता है कि जब चॉकलेट केक है तो चॉकलेट केक ही होनी चाहिए। और आप देख सकते हैं कि मैंने ब्रश से थोड़ा-सा शुरू में पैटर्न बनाने की कोशिश की पर वो भी अच्छा नहीं लग रहा था। फिर मैंने यहाँ पर नाइफ़ से भी, पैलेट नाइफ़ से भी डेकोरेशन करने की कोशिश की पर उससे भी मेरी अंदर की वाइट वाली क्रीम ऊपर आ जा रही थी, तो मैंने उसे भी छोड़ दिया।
तो बस मैंने सिंपल से इसे यहाँ पर कर दिया है प्लेन और उसके बाद मैंने यहाँ पर पिंक और वाइट कलर के फ्लावर्स बना दिए हैं। बिल्कुल फ़ोटो में ऐसा ही था, लेकिन वो थोड़ा सा टॉल केक था। लेकिन जब इस केक की डील हुई थी तो मुझे इस केक को फ़ोटो केक बनाना था, इसलिए मैंने इसे नॉर्मल ही इसकी हाइट रखी थी। और बाद में जब मैंने इस केक को बेक कर दिया था इसका स्पॉन्ज, तब जाके और मुझे पता चला कि फ़ोटो प्रिंट ही मुझे नहीं मिल रहा है। फिर मैंने अपने क्लाइंट से बात की, उन्हें बताया कि मेरे पास टाइम भी नहीं है और फ़ोटो भी नहीं अच्छा मिल पा रहा है। तो इस तरीके से मैंने इस केक को कंप्लीट किया है। I hope कि आपको ये आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी और मैंने किस तरीके से कंप्लीट किया ये भी आप देख सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।